Hello and welcome to Let's Crack it with Abhishek Gupta तो हम continue कर रहे है political history of उतराखंड को जिसमें चन्ड डाइनस्टी जनरी है कुमाओ की अगर आपने वो वीडियो पहले नहीं देखिए तो उनको प्लीस पहले जुरूर देख लिजेगा जिससे आपका continuation में चलता रहे अल्लेड हमने चन्ड डाइनस्टी के उपर काफ़ी सारी वीडियो बना चुके है इस सारी वीडियो से के तो चन्ड डाइनस्टी कवर हो चुके है अब एक वीडियो में चन्ड डाइनस्टी का खतम हो जाएगी गाईज बताना चाहूँगा अगर आपने Let's Crack It विद भीडियो के नोटिफिशन्स मिलते रहे हैं Let's Crack It विद भीडियो के नोटिफिशन्स मिलते रहे हैं तो उसको जोइन करना बहुत ज़रूरी है उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा तो जैसी आप उसको जोइन कर सकते हैं इसली उसको जोइन करना बहुत ज़रूरी है क्योंकै जोतने भी अपडेट्स आते हैं वो सभी वहीं पे आते हैं तो जो भी हैंपे followers हैं जो यहा पर वीडियोस देखते हैं उसको प्लीज जरूर से जरूर जोइन कर लिए कि उसको जोइन करना बहुत बहुत जादा ज़रूरी है साथ गया बदान चाहूंगा lower PCS means के लिए FRO means के लिए test series चल रही है full preparation batch चल रहा है तो जो भी candidates lower PCS means में FRO means में test series जोइन करना चाते हैं या full preparation batch जोइन करना चाते हैं तो वो मुझे 766-580-4421 पर call your message कर सकते हैं चल लिए हमने काफे सारी चीज़ें इसमें cover कर ली है तो अगर हम जाएं जहां से हमने start करना है हमें पढ़ना है अभी तृपुरा सुंदरी temple से इससे पहले कहीं सारे temple संपड चुके हैं जो कुमाओ डाइनिस्टी चल रहे थे अगर आपने वो पिछली वीडियो नहीं देखी हैं तो उनको जुरूर देख लिजगा जिससे कि आपका सब cover हो जाए start करते हैं तृपुरा सुंदरी से तो first on the road leading to the Nanda Devi temple आपके जो तृपुरा सुंदरी का मंदिर है ये Nanda Devi मंदिर की ओर जो जाने वाली सडक है वहाँ पर ये मंदिर है the temple was constructed by राजा उद्योचंद ये temple को जो बनाए गया था राजा उद्योचंद के दोरा बनाए गया था जाने की जब उन्होंने विजय पाई तो उसको याद करने के लिए उसको याद रखने के लिए उन्होंने तृपुरा सुंदरी का मंदिर बनवाया था उसका बात आती है गुरू नानक देव और उनके जो विजट्स थे कुमाओं के जो सिखो के जो प्रिथम गुरू है गुरू नानक देव जिनके बाद सिखिजम धर्म की स्टार्टिंग हुई तो गुरू नानक देव भी उत्राखन आये थे उत्राखन में कुमाओं में आये थे तो नानक देव इस डिविनिटी इंकार्नेट एंड वाज बॉन 15 अप्रिल 14 16 अपर इस तलवंडी तो तलवंडी पाकिस्तान में उनका जनम हुआ और जिसको इट वाज इस नाव नोन अस ननकाना साहिब और अब यह कहां पर है लाहुर में है और वो जो जंगा है जहां प जो इन्वार्मेंट है कुमाहो की जो उस टेम पे ब्यूटी थी उससे गुरुनानक देव जो है वह बहुँजद प्रभावित हुए और वो नानक मत्ता भी आये तो गुरुनानक देव विजिटेड नानक मत्ता ट्वाइस वो दो बार यहां पर आये पहले तो पंदरा सु साथ में आये और फिर पंदरा सु सतरा में आये तो डिसेमिनेट सिखिजम उसिखिजम धरम का प्रचार करने के लिए वो यहां पे आये इन दा मीडिवल पीरेड दिस एरिया वास नोन अज गोरक मत्ता ओइंग तो फोलोर्वर्स हो था गोरक नाथ पंथ हूस टेड़ दे उस जगा को मीडिवल पीरेड में गोरक मत्ता का जाता था क्योंकि उस टाइम पे गोरक नाथ के जो फोलोर्स थे गोरक नाथ पंथ के जो फोलोर्स थे वो वहां पे रहा करते थे ये एक इंटिग्रल पार था चंद किंग्डम का और रुद्रपूर जो था एक इंपोर्ट के बुलाने पर गुर्णानक साब वो वापिस आये 1563 में उसके बाद वो बागेशवर गए जो कि दो नदियों किनारे बसावा है सरी और गोमती सरी और गोमती नदी किनारे बागेशवर बसावा है जो एंशेंट बागनाथ टेंपल है लोकिड़ है वो रिस्टोरड बाए र गुरुद्वारा वाज हाववर कंस्टोर्टेंड इन 1960 मीठेरीट असाई पर गुरुद्वारा है यह जो लड़िया और रतिया जो रिवर्स हैं उसके कंफ्लुएंस पर बसावा है और यह 1960 से बनवाए गया था फर्स्ट के टेकर जो थे गुरुद्वारा के वो लाला बै जो बात सेनीर और गुवर्नर और परगना का गवर्नर हुआ करता था discipline यानि कि नुसाशन, punctuality, समय की पावंदी और commitment यानि कि प्रतिबत्ता ये basic traits वहा करते हैं हिल्सोल्जर्स के तो जो हिल्सोल्जर्स हैं जो हिल्स के यानि कि mountains के जितने भी सिपाई हैं उनके अंदर discipline, punctuality और commitment ये आप कह सकते हैं कि भर-भर के होता है और वो बहुत ही जाधा साहस दिखाते हैं और शावल्री दिखाते हैं एक कभी भी जब भी युद का मैदान में वो उनको भीजा जाता है तो land was allotted to military commanders and the income accrued from it was used for the payment of troops तो land allot कर दी जाती थी military commanders को और उससे जो income होती थी उससे troops को जो सेना होती थी उसको पैसे दी जाते थे पेमेंट दी जाती थी recruitment of soldiers was done on a regional basis regional basis के according soldiers का recruitment क्या जाता था and soldiers were named after the specific area of recruitment to which they belonged और जो soldiers का नाम था वो उस जगा को दे दिया जाता था उस जगा के हिसाब से दिया जाता था वो लुहाबा था अब देख क्या हुआ कि वैसे तो जब नेपाल के थ्रू कुमाओं पर गुर्खाज ने रूल करना शुरू कर दिया उस पर कबजा कर दिया लेकिन गडवाल और कुमाओं की सीमा पर बहुत मजबूत फोर्ट थे जिसके वज़े से जो जितने भी गुर्खास थे उनको 12 साल का समय लग गया गडवाल में इंटर करने से तो कुमाओं का पोजिशन उप्रेंड करने के बावजूद उसके बाद उन्हें 12 साल लगे गडवाल के इंदर इंटर करने में लंगोरगड जो फटरावस यह पी लोगे बाद न में के वे प्रोट्थ निए कि बनवान होने बावन होने बहुत जाद़ पसंद ता तो उन्होंने अपने भाई से रिक्वेस्ट की जो दोती का जो राजा हुआ करता था कि यह जो किला है आपका यह हमें दे दीजे लेकिन उनके भाई ने उस चीज के लिए मना कर दिया तो शी आस्ट हर संट लाउंच अन अटैक अन दोती तो उन्होंने अपने बेटे से कहा कि आप जो है दोती पर हमला कर दिजे यानि अपने यह उनके मामा पर हमला कर दिजे लेकिन वह कहीं बार होजूत वह हार गए वह इस चीज में सफल नहीं हो पाई fortunately at this stage रुदुरुचंद came in contact with a galliant warrior पुरुष उनको परकुपंद भी कहा देते who was deployed for the purpose तो परकुपंद को बाद में deploy किया गया जब रुदुरुचंद के द्वारा रुदुरुचंद से वो नहीं जीत पाए रुदुरुचंद नहीं जीत पाए दोती के महल को, दोती के फोट को तो उन्होंने एक warrior थे पुरुच परकुपंद उनको deploy किया, he displayed great tactics and chivalry और यंटो विच दोती किंग रायका राजा मल्ला was defeated, तो उसके बाद इन्होंने उनको हरा दिया and the queen mother succeeded in a mission, और जो queen mother थी वो अपने mission में succeed हुई और उन्होंने जो उनको दोती का जो किला था, वो बहुत जादा पसंद था वो उन्होंने उसको कभजा लिया the chand maintained two huge stocks of food grains at village actually for use at the front अधिके chand जो थे, वो बहुत बड़े-बड़े stocks maintain करके रखते थे food grains के, वो इससे जरूरी है क्योंकि कभी भी अगर आपदा आ गई या कभी भी अगर सूखा पढ़ गया या कोई भी problem है, उसके वैसे अगर agriculture या खेती नहीं हो पाई तो फिर सेना को और पूरे समराज्य को कैसे खिलाए जाएगा, तो इस वज़े से बड़े-बड़े granaries में दो जंगा पर स्टोरेज करके रखते थे दो हूज स्टोक्स होगा करते थे एक गाउँ था होली वहाँ पर है होली देख लेना आपकी उसका pronunciation है किस तरह साब करेंगे तो अगर हिंदी में देखें तो हिंदी में भी जो छोटा स्टोक हुआ करते थे और इसको पहले ही उसके भी खतम हो जाता था तो लार्ज स्टोक को खोला जाता था जिसको प्रत्वी पाल कहा करते थे तो पांडे ब्रहमेंज शोल्डर दर रेस्पोंसिबिलिटी ओफ मेंटिंग देखेंगी तो जो पांडे ब्रहमेंज थे उनको इसीच की डूटी दी गई थी कि आप इस इस टॉक्स को मेंटिन करके रखेंगे मौला राम जो फेमस पोईट थे गड़वाल के उनकी जो काम है गनी का उनकी जो किताब है गनी का उसमें उन्होंने बताया है कि सोल्डर जो हैं वेपन के साथ साथ कुछ अनाज भी ग्राउंड में लेके जाया करते थे रेजिमेंट हमेशा से प्रसिद रही है इस पे तो ये कहा जाता है कि कुमाओ और गड़वाल के जो लोग हैं वो शुरू से मार्शल रेस हैं यानि कि मार्शल रेस का मिलब हुआ कि ये बने ही लड़ाई के लिए हैं आप ऐसे कह सकते हैं कि ये ऐसे योद्धा हैं जो सेना में अगर एंटरी लेंगे तो जो जिस भी सेना में वो एंटरी लेंगे वो सेना भौह जादा सुधर्ड हो जाएगी भौह जादा strong हो जाएगी और आज भी मान जाता है कि एखर वो यूदध के मैदान पे शहीद हों तो उससे अच्छी वीरगती को प्राप्त होना कोई बात ही नहीं है तो गरूर यानचंद ओनर्ड सरदार निलू कठहत after his conquest of तराई तो जो गरूर यानचंद थे जिनको गरूर विद्धिया काफी नौलिज थी गरूर की यानि की इगल की या आप कहा सकते हैं ऊठीकल ओनर्ड सरदार निलू क ठहत तो जो कमांड़ का गाउन था निलू कठहत का आप पर गेट पर गाउं में चैसी एंट्री होती है तो वहाँ पर एक स्टोन पर एंग्रेविंग करके आप क्या सकते हैं टेस्टीमनी लगा दी गई एक स्लाब लगा दिया गया कि यहां पर यह जो person है यानि उनकी याद में उस चीज में उसका इकमा पर stone लगवा दिया गया next रहता है by way of raoth यानि कि land grant he was given the three villages in mall उनको raoth के थूँ यानि कि land grant के थूँ उनको तीन गाउं दे दे गे माल में और कुछ land दी गई देयानी raoth के पास तराइभाबर शेतर में the land given to soldiers for exhibiting valor on the battlefield was known as raoth तो यह बहुत important चीज है कि raoth किसको कहा जाता है तो raoth उस जमीन को कहा जाता है जब कोई soldier battlefield में बहुत जादा साहस दिखाता है बहुत जादा courage दिखाता है तो उस time पे जब हो जीत कर आता है तो उसको सम्मान देने के रूप में जो जमीन उसको दान दी जाती है जमीन उसको नाम कर दी जाती है उसको raoth कहाता है जो परसिंदा है उसको और मरावत हो गया कि मालहे ते हैँ कोई person बहुत जादा बहादर जिखाता हुआ battlefield में जब वो शहीद हो जाता है तो उसके परिवार को जमीन दी जाती है उसके घरवाले को जमीन दी जाती है उसको मराउत कहते थे तो अगर जिन्दा है परसेंट वराउत और मर गया है तो डेथ हो गई उसकी battlefield में तो मराउत The mothers and wives of the martyrs were invited to the other bar जो माएं हुआ करती थी और wife हुआ करती थी martyrs की उनको दरबार में बुलाय जाता था और उनको tribute दी जाती थी supreme sacrifice the king touched their feet जो राजा था वो उनके पाउच हुआ करता था उनको pension भी दिया करता था कि आपके बिड़े ने बहुत जादे बहुत भी दिखाई है battlefield में the popular folk deity जहां पर आप देखे अगर ये चीज़ आज के time पे अगर हो तो कितना अच्छा होगा जितने भी मारे soldiers जो battlefield में सीमाओ पे जिनके death होती है अगर उनकी mothers उनकी wives को इस तरह से सम्मान मिले तो कितना ही अच्छा होगा सभी के साथ है सहोना चाहिए the popular folk deity उससे हमें एरी दियो जो था एक epitome हो अगर ते the gallantry and portrait the martial traditions of the region तो popular folk deity जो है उस रिजन की कोवाओ शेतर की वो एरी दियो है एरी देता है तो जो वीर्ता के प्रतिक हैं आपने नेक्स आता है बसंत पंचमी अगर हम देखें तो sisters and daughters वेर पिठें red vermilion mark on the forehead vermilion mark होता है जो सिंदूर का sign होता है forehead पे and apply the same to the brothers and parents as well as the elders of the family तो बसंत पंचमी बेस अब करते हैं festival was popularized during the chandrool तो कुमाओ का जब chandrool चल रहा था उस ताइम पे जो पसंत पंचमी का festival था ये famous हुआ cloth which was tied to the weapons of the soldiers were especially dyed with the yellow flower fulee which blossoms during spring time ये कवड़ा बांदा करते हैं soldiers के weapons पे उस ताइम पे जो dye किया जाता है yellow flower से fulee से जो की spring time के time ही यानि की spring के time ही खिलता था जब फूल वो खिलेगा तो उसके बाद उसका रस निकाल कर उसकी डाई बना कर उससे रुमाल को रंगा जाएगा और उस रुमाल को जो soldiers का जो weapons होते हैं उसको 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 बांदा आता है और बसंत पंचमी held on mark शोकल बक्स पंचमी the king of टीरी गडवाल state आफर कंसल्टिंग था हिंदू अलमनाइक का होता है जो हिंदू कैलेंडर होता है अगर हम उसको कहें विद रिलीजियस ऑफिशल से देट अज भी चलती आ रही है उस तेम पे राजा का पहले से नरेंदर नगर में हुआ करता था जो आज बहुत जादा फेमस गड्डू घाड़ी सरेमनी जो सरेमनी है वह भी महाँ पर होती है तो गड्डू घाड़ी क्या है एक सिल्वर वैसल है कलश है जिसमें से इन्विज दा ऑउल एक्स्ट्राक्टर फम दा सेसमे सीड यूज़ वर्षिवन बत्रिनाथ धामिस क्याप तो सेसमे सीड से यानिकी जो सेसमे के सीड से है तो यहानिकी तिल के जो तेल है तिल का जो तेल निकलता है उससे उनकी पूज़ा होती है बत्रिनाथ धाम में तो उसको जिस चीज में रख़ा जाता है उसको खलश कहते है और जो झालश है इसको गड़ू-घड़ी कहते है तो गड़ू-घड़ी वह सिलवर वेसल है यानिकि चांदी से बनावागी कखलश है और इंड़ेस वैली की सभ्वीता में भी इसको पाया गया है ट्रडीशनली सेसमे ऑईल जो है वो लॉडबतरी की पूजा करने से लगाए जाता है बहुत ओइंग तो इस एंटिविट इन मेडिशनल प्रोपरटीज क्योंकि उसमें बहुत ज़ादा मेडिशनल प्रोपरटीज भी है इस वज़े से उसको जब लॉड बदरीनाथ की हम पूजा करते हैं जोशी मठ में उनकी पूजा होती है फिर with the seat of Shankaracharya and placed in the nursing temple वहाँ पर जो nursing temple है जोशी मठ में वहाँ पर उनकी पूजा अर्चना की जाती है जोशी मठ is considered as one of the most sacred places going to antiquity and association with Lord Balrinath तो जोशी मठ है उसका नाम निकला है जोटिर मठ से जोटिर मठ का मलब होता है कि वो जहाँ जहाँ पे Lord Shiva के जोटिर मठ है उससे नाम निकल गा है जोशी मठ का तो जो शंकरचार है उन्होंने चार पीट जो पूरे भारतवर्ष में established किये थे उनमें से एक पीट बद्रिनाथ में विधाम में भी established किया था तो सन्यास के लिए एक पीट उन्होंने यहाँ पर भी established किया था लक्ष्मी प्रशाद डीमरी जो फॉर्मर चीफ प्रीस्ट हुआ करते थे और नर्सिं टेंपल इन जोशी मठ उन्होंने कहा कि राइट आर्म जो है आइडल ऑफ नर्सिंग इंस्टॉल्ड इन टेंपल इस थिनी डेली कि जो नर्सिंग की जो प्रतीमा है उनका एक जो राइट आर्म है वो डेली पतला होता जा रहा है और यह कहा जा रहा है कि वहाँ पे लेंट लैंट लैट जाएगी बदरिनाथ टेंपल के आसपास और वहाँ पर जो नर टेंट रिन भभविश्य बदरी तो उस डिजास्टर के बास लोर बदरिनांत को भवश्य बदरी बा जाएगा यानि कि वह भविश्य को हो गये हैं तो भविश्य बतरी कहा जाएगा को नेस्मार आदा है तेंपल ओं फेरी दियो इसको और बाई